हेलो फ्रेंड्स, मेरे इस palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीज़ें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस है हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूँ, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूँगा, यह जो नंबर आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा है यह मेरा WhatsApp नंबर है। अगर आप भी अपने हाथ की वीडियो बनवाना चाहते हैं या फ़ोन कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो आप हमें WhatsApp के ज़रिए, सिगनल के ज़रिए या फिर टेलीग्राम के ज़रिए मैसेज सेंड कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह से एक स्क्वायर शेप में नज़र आ रही है, जो इंडिकेट करती है एक हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर को। और अगर इनकी फिंगर्स को चेक किया जाए तो आप यहाँ पर देख सकते हैं फिंगर्स काफ़ी थिक हैं और अच्छी लंबाई में नज़र आ रही हैं। फिंगर्स के ऊपर कुछ बहुत ही बारीक सीधी खड़ी रेखाएं मौजूद हैं। कुछ इस तरह की खड़ी रेखाएं आप इनकी फिंगर्स के लोअर फैलेंजेस के ऊपर देख पाएंगे। इस तरह की रेखाओं का होना काफ़ी अच्छा माना जाता है। ऐसी रेखाएं होने से नेटिव मिलनसार स्वभाव का रहता है, दूसरों के साथ अच्छे से पेश आने वाली नेचर ऐसे नेटिव की देखी जा सकती है। लंबाई की बात करें तो आप यहाँ पर देखेंगे इनकी जो तर्जनी उंगली है, यह जो इंडेक्स फिंगर है काफ़ी अच्छी लंबाई में है। यह फिंगर लेंथ में इनकी इस सूर्य फिंगर के लगभग इक्वल पहुंचती हुई नजर आ रही है। इस तरह की तर्जनी उंगली का होना दर्शाता है कि नेटिव की लीडरशिप क्वालिटीज अच्छी रहेंगी। ऐसे व्यक्ति काफ़ी स्पिरिचुअल माइंडेड होते हैं, दूसरों को रास्ता दिखाने वाले और अच्छे सलाहकार हो सकते हैं। अगर हम बात करें इनकी शनि फिंगर की तो आप यहाँ पर देखेंगे बहुत ही अच्छी लेंथ में इनकी शनि फिंगर नजर आ रही है। इस तरह की स्ट्रेट और अच्छी थिकनेस में अगर शनि फिंगर हाथ में हो तो नेटिव काफी मेहनती नेचर का होता है। ऐसे व्यक्ति डिसिप्लिन्ड होते हैं, एक न्यायप्रिय टाइप की पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की देखी जा सकती है और अपनी इन्हीं खूबियों की वजह से जीवन में अच्छी प्रोग्रेस कर पाने में भी ऐसे नेटिव कामयाब रहते हैं। अगर हम बात करें इनकी सूर्य फिंगर की तो आप यहाँ पर देखेंगे सूर्य फिंगर लंबाई में काफी अच्छी, हल्का सा झुकाव शनि फिंगर की तरफ फिंगर्स का होता हुआ, जिस वजह से थोड़ी वैराग्य की भावना ऐसे व्यक्ति के मन में रह सकती है। लेकिन यह फिंगर लेंथ में अच्छी है। लंबाई में सूर्य फिंगर का अच्छा होना इंडिकेट करता है कि नेटिव एक अच्छा सोशल सर्कल बना पाने में कामयाब रहेगा और साथ ही साथ काफ़ी अच्छी आर्टिस्टिक क्वालिटीज और क्रिएटिव टाइप की क्वालिटीज भी ऐसे व्यक्ति के भीतर देखी जा सकती हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं दोनों फिंगर्स के बीच में आपको गैप बनता हुआ नजर आएगा। खासतौर पर इस एरिया में जो सबसे छोटी मरकरी फिंगर है और सूर्य फिंगर है, जब इन दोनों के बीच में अच्छा गैप हो और बाकी की उंगलियां आपस में सटी हुई हो तो ऐसे व्यक्ति काफी इंडिपेंडेंट स्वभाव के होते हैं। थोड़ी सी जिद्दी टाइप की नेचर भी ऐसे व्यक्ति की देखी जा सकती है जिनकी इन दोनों फिंगर्स में अच्छा गैप हो। ऐसे नेटिव अपनी मनमर्जी के मालिक होते हैं, जो काम करने की ठान लेते हैं उसको कर कर ही दम लेते हैं। कुछ इस तरह का स्वभाव ऐसे व्यक्ति का देखा जा सकता है। लंबाई की बात करें तो इनकी मरकरी फिंगर भी यहाँ पर हमें काफ़ी अच्छी लेंथ में नजर आ रही है। भले ही यह फिंगर हल्की सी लो सेट है, आपको दिखाना चाहूँगा। अगर हम यहाँ पर एक लाइन ड्रॉ करते हैं तो कुछ इस तरह की एक रेखा बनती हुई, जिसमें आप देख सकते हैं यह फिंगर थोड़ा नीचे से शुरू होती हुई बाकी फिंगर्स के मुकाबले, जबकि इनकी बाकी की फिंगर्स काफी ऊपर से शुरू हो रही हैं। इस तरह से लो सेट होना इस फिंगर का थोड़ी शाई नेचर नेटिव को दे सकता है। लेकिन लेंथ की बात करें तो आप यहाँ पर देखेंगे इनकी जो यह फिंगर है लंबाई में अच्छी है और काफ़ी अच्छा गैप है इन दोनों फिंगर्स के बीच में, जिस वजह से थोड़ी इंडिपेंडेंट टाइप की नेचर और काफ़ी अच्छे कम्युनिकेशन स्किल्स ऐसे व्यक्ति के देखे जा सकते हैं जिनकी यह फिंगर बिल्कुल स्ट्रेट हो, अच्छी लंबाई में हो। चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनके सभी माउंट्स को, उसके बाद हम देखेंगे इनकी सभी रेखाओं को भी। तो सबसे पहले गुरु पर्वत की बात की जाए तो बृहस्पति का जो एरिया है यहाँ पर बहुत अच्छा नजर आ रहा है। यह जो एरिया रहता है, जो भी मैं सर्कल कर रहा हूँ, यह गुरु का माउंट कहलाता है। और जिस तरह से यह ऊपर की तरफ उठा हुआ माउंट है, आप देख सकते हैं इनके हाथ में इनकी जो यह वाली फिंगर है, जो बृहस्पति फिंगर है, यह भी काफी अच्छी लंबाई में है। यह पर्वत उठा हुआ है, जिस वजह से ऐसे व्यक्ति बहुत नॉलेजेबल होते हैं, धर्म कर्म के काम करने वाले, स्पिरिचुअल टाइप की पर्सनैलिटी और दूसरों को रास्ता दिखाने वाली नेचर, एक अच्छे सलाहकार के तौर पर भी ऐसे व्यक्ति समाज में अपनी पहचान बना सकते हैं। बहुत ही अच्छी पर्सनैलिटी यहाँ पर इनका बृहस्पति का एरिया दर्शाता हुआ। अगर हम बात करें इनके शनि पर्वत की, तो यह माउंट हल्का सा दब रहा है। शनि माउंट का दबना जीवन में मेहनत को, स्ट्रगल को बढ़ा देता है। ऐसे व्यक्ति को अपने कंफर्ट जोन से निकलकर काम करना पड़ता है। काफी अधिक मेहनत ऐसे व्यक्ति के जीवन में रहती है। हाथ में शनि रेखा अगर मौजूद हो तो कुछ हद तक इसका लाभ नेटिव को जरूर मिलता है। शनि रेखा होने से नेटिव को अपनी की गई मेहनत का फल मिलता है और धन की कमी जीवन में नहीं होती। आप देख सकते हैं यहाँ पर यह रेखा जो है, इसको हम शनि रेखा कहते हैं। यहाँ पर आकर हल्की सी ओवरलैपिंग भी इस रेखा में नजर आ रही है, लेकिन हाथ में इस रेखा का मौजूद होना ही नेटिव को लकी बनाता है। यह रेखा हाथ में होने से नेटिव के पास किसी न किसी सोर्स से धन जीवन में आता रहता है। अगर हम इनके सूर्य पर्वत की बात करें तो आप यहाँ पर देखेंगे सूर्य का माउंट भी यहाँ पर हमें दबता हुआ नजर आ रहा है। सूर्य माउंट का दबना यश की कमी को दर्शाता है। यह माउंट अगर दब रहा हो तो नेटिव दूसरों के लिए कितना भी काम कर ले, दूसरों की कितनी भी मदद कर ले, बदले में किसी तरह का कोई इनाम, कोई अप्रिसिएशन नेटिव को नहीं मिल पाता, जिससे हम यश की कमी कहते हैं। तो यहाँ पर थोड़ा इस तरह की स्थितियां रहेंगी। लंबी सूर्य रेखा का यहाँ पर अभाव है, यश की कमी इन्हें अपने जीवन में फेस करनी पड़ सकती है। मरकरी की बात करें तो भले ही यह माउंट हल्का सा लो सेट जरूर है, लेकिन मरकरी लाइन यहाँ पर मौजूद है। यह वाली जो रेखा इसको मरकरी लाइन कहते हैं और यह माउंट उभरा हुआ है। इस माउंट के ऊपर भी आपको एक रेखा नजर आएगी। इस तरह की रेखाएं जिन्हें मरकरी की रेखाएं कहते हैं हाथ में मौजूद हों तो नेटिव का बिजनेस एक्यूमेन स्ट्रांग होता है। कम्युनिकेशन स्किल्स बहुत अच्छे रहते हैं। इस माउंट के उभरे होने की वजह से नेटिव की कैलकुलेशंस भी काफी स्टीक होती हैं और इस तरह की रेखाओं का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव अपने जीवन में अगर किसी तरह का कोई छोटा मोटा बिजनेस भी करना चाहे तो उसके जरिए भी अच्छी धन की इनकम हो सकती है। ऐसा व्यक्ति अपनी लाइफ में बिजनेस के जरिए धन कमाने में सक्षम देखा जा सकता है। बात करते हैं इनकी मेजर लाइंस की, तो आप यहाँ पर देखेंगे इनकी जो हार्ट लाइन है आगे बढ़कर एक ब्रांच उसमें से नीचे की तरफ चलती हुई जो एक विष्णु सिंबल जैसी फॉर्मेशन बना रही है, आप देख सकते हैं यह एक रेखा इनकी जो हार्ट की लाइन है कुछ इस तरह से, इसमें से एक ब्रांच यहाँ से निकलकर नीचे की तरफ बढ़ती हुई, जब भी यह ब्रांच ज्यादा नीचे की तरफ यानी इस मंगल जो इनर मार्स है इसकी तरफ बढ़ जाती है तो नेटिव थोड़ा एग्रेसिव नेचर का होता है। लेकिन इस तरह का सिंबल, यह जो विष्णु चिन्ह बन रहा है, यह होना हाथ में बहुत लकी माना जाता है। इस तरह का विष्णु चिन्ह अगर किसी व्यक्ति की हथेली में बनता है तो ऐसा व्यक्ति अगर अपने जीवन में ईमानदारी के रास्ते पर चलता रहे, दूसरों की भलाई करता रहे तो बहुत अच्छी तरक्की पाता है। इस चिन्ह का नेटिव को बहुत लाभ मिलता है और ऐसा व्यक्ति लाइफ में हर तरह के सुखों को भोगता है। लेकिन इसके विपरीत अगर ऐसा नेटिव जिसके हाथ पर यह विष्णु चिन्ह हो, गलत रास्ते पर चलकर, बेईमानी के रास्ते पर चलकर धन कमाने की जीवन में कोशिश करने लगे तो बड़ी दिक्कतों का सामना ऐसे व्यक्ति को करना पड़ सकता है और लाइफ की जो तरक्की है वो रुक सकती है। इसलिए जिनके हाथ पर भी इस तरह की रेखाएं बनती हैं, इस तरह का चिन्ह बनता है, उन्हें हमेशा ये सुजेस्ट करता हूं कि अपनी जीवन में ईमानदारी के रास्ते पर चलते रहें और धर्म कर्म के काम करते रहें तो डेफिनेटली आपके जीवन में बहुत अच्छी तरक्की जरूर होगी। अगर हम बात करें इनकी लाइन ऑफ माइंड की तो मीडियम साइज की माइंड लाइन आप यहाँ पर देख पाएंगे। बिल्कुल स्ट्रेट माइंड लाइन का होना नेटिव की अच्छी मेमोरी को इंडिकेट करता है। इस तरह की माइंड लाइन का होना बहुत ही अच्छा माना जाता है। ऐसे व्यक्ति काफ़ी प्रैक्टिकल होते हैं, काफ़ी अच्छी मेमोरी भी रहती है। यहाँ पर कोई भी मेजर इशू हमें इनकी माइंड लाइन के जरिए नजर नहीं आ रहा, कुछ हल्की स्ट्रेस लाइंस होने की वजह से माइनर स्ट्रेस इनको रह सकता है। लेकिन जीवन रेखा में यहाँ पर एक बड़ा गैप नजर आ रहा है, जिस वजह से इन्हें हेल्थ इश्यूज का सामना भी जीवन में समय समय पर करना पड़ सकता है। आप देख सकते हैं यह जो रेखा इनकी जीवन रेखा, इसमें यह रेखा कुछ इस तरह से आगे बढ़ रही है और बीच में हमें एक इस तरह का गैप और ओवरलैप नजर आ रहा है, जिस वजह से नेटिव के जीवन में लगभग 40 के आसपास की एज में चलकर कुछ चेंजेस होने, कुछ बदलाव होने की संभावना रहती है। 40 के अराउंड एज में चलकर कुछ हेल्थ रिलेटेड इश्यूज का सामना भी इनको करना पड़ सकता है। लेकिन अच्छी बात क्या है कि यह रेखा बाहर की तरफ निकल रही है। जब भी यह रेखा बाहर की तरफ आकर आगे बढ़े तो यह नेटिव को काफ़ी एक्सट्रोवर्ट बनाती है। ऐसे व्यक्ति काफ़ी स्ट्रांग होते हैं, लाइफ में काफ़ी तरक्की करते हैं। तो यह एक तरक्की का संकेत भी देखा जा सकता है। लेकिन कुछ दिक्कतें जब भी इस तरह का कोई ओवरलैप आता है तो लाइफ में आ सकती हैं। हेल्थ रिलेटेड कुछ इशू का सामना भी नेटिव को अपने जीवन में करना पड़ सकता है। ओवरऑल अगर हम एज देखें तो इस तरह की जो लाइन ऑफ लाइफ है लगभग 75 के आसपास की एज को इंडिकेट करती है। अगर हम बात करें इनके शुक्र पर्वत की तो यह जो एरिया है वीनस का एरिया आपको उठा हुआ नजर आएगा। उभरा हुआ शुक्र पर्वत जिन लोगों की हथेली में होता है, ऐसे व्यक्ति जीवन में हर तरह की सुख सुविधाओं को एंजॉय करते हैं। लाइफ में हर तरह की सुख सुविधाएं ऐसे व्यक्ति को मिलती हैं। और अगर इस माउंट के ऊपर बहुत ज़्यादा रेखाएं मौजूद हों तब दिक्कतें भी साथ साथ आती हैं। अब यहाँ पर देख सकते हैं कुछ रेखाएं आपको इस तरह की जिन्हें हम वरी लाइंस कहते हैं, ऐसी वरी लाइंस आपको इनके वीनस माउंट के ऊपर नजर आएंगी, शुक्र पर्वत के ऊपर। इस तरह की रेखाएं होने से नेटिव को फैमिली की तरफ से दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। अपनी मैरिज को रिलेटेड, मैरिज से रिलेटेड कुछ इंस्टेबिलिटी ऐसा व्यक्ति अपने जीवन में फेस करता है। और ये रेखाएं होने से वरीज यानी चिंताएं भी परिवार की तरफ से नेटिव को समय समय पर परेशानी देती हैं। इस तरह की रेखाओं का होना ज़्यादा शुभ संकेत वीनस माउंट के ऊपर नहीं माना जाता। अगर हम इनके चंद्र पर्वत की बात करें तो आप यहाँ पर देखेंगे मून का एरिया काफ़ी अच्छा नज़र आ रहा है। यहाँ पर इस तरह की कुछ स्ट्रेस लाइंस होने की वजह से इनकी, जैसे इनकी माइंड लाइन को भी कुछ स्ट्रेस लाइंस इफेक्ट कर रही हैं, उस वजह से थोड़ी एंग्जाइटी रह सकती है। लेकिन ओवरऑल इनका मून माउंट काफ़ी अच्छा है। इस तरह का माउंट होने से लंबी दूरी की यात्राओं की संभावना भी बनती है। अब देखेंगे चंद्र पर्वत पर आपको यहाँ से कुछ बारीक रेखाएं ऊपर की तरफ जाती हुई नजर आएंगी। जैसे यह रेखा नीचे से इस तरह से ऊपर की तरफ चलती है। इस तरह की रेखाएं हाथ में मौजूद हों तो नेटिव लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवल भी अपने जीवन में कर पाता है। और यहाँ पर कुछ बारीक इस तरह की शेप जो आपको मिल बनती नजर आएगी, इस तरह की शेप इनके केतु माउंट के ऊपर। ऐसा चिन्ह होने से इनहेरिटेंस के जरिए, इंश्योरेंस के जरिए धन मिलने की संभावनाएं प्रबल होती हैं। अगर कोई पुश्तैनी जमीन जायदाद हो उसके जरिए भी व्यक्ति को धन का लाभ हो सकता है। इस तरह का चिन्ह होना नेटिव को लंबी दूरी की यात्राएं और धार्मिक स्थल की यात्राएं करवाने में भी काफ़ी हेल्प करता है। तो दोस्तों ये कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में, और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पे मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।